चत्रा में एक किलो अफीम के साथ दो तसकर ग्रफतार वसिष्ट नगर थाना पुलिस की बड़ी कारिवाही नशी की सोधागरों के विरोधि चत्रा पुलिस को सफलता हाथ लगी है एसपी राकेश रजिन को मिली गुप्ति सूचना के आधार पर वसिष्ट नगर थाना पुलिस ने एक किलो अफीम के साथ दो तसकरों को ग्रफतार किया है ग्रफतार तसकरों में अंगलेश कुमार दांगी और क्रिशना दांगी दोनों दारियातू सदर थाना के निवासी है डियासपी मुख्याले के एदार राम ने प्रेस कॉनफरेंस में बताया कि गुप्त सूचना मिली थी कि जै मंगला गाड़ी से अफीम का खेप गया भेजा जा रहा है इसी सूचना पर तुरित कारवाही करते हुए डियासपी मुख्याले के नेतरत में एक टीम गठन किया गया इसमें वशिष्ट नगर थाना प्रभारी गुलाम सरवर एबम सा सस्तर बल के जबान शामिल थे इसी को लेकर एनवा टोल प्लाजा के समीब वहां चेकिंग अभियान चलाया गया इसी बीच जै मंगला गाड़ी में एक संदेग दिव व्यक्ति की तराशी ली गई तो उसके दोनों पैर में एंकलेट के सहारे छिपा कर रखे गए एक किलो अफीम बरामद हुआ है दोनों तसकरों ने पुलिस को बताया कि लावा लोंग थाना श्रेत में उनके द्वारा अफीम की खेती की गई थी उसी से निकले अफीम को वे बेचने के लिए गया जा रही थे पुलिस जग महदय को सुचना मिली की जै मंगला बस जो गया की उर जाती है इसमें दो अफीम तसकर अफीम पुल्यतर जा रहे हैं इस सुचना के अधार पर छपमाई दल के गठन किया गया छपमाई दल के दौरान मरेनवा टॉल पक्स के पास जै मंगला बस को जात किया गया जात के करम में संधीत अवस्था में दो बेक्ती को चिक किया गया चेक के दिवान में उस ब्यक्ति के पायर के नीचे इन क्लेट में बंधा हुआ एक कीलो अफिम परामत किया गया उस ब्यक्ति का नाम और पता पुछा तो उसने अपना नाम लेश कुमार दांगी दूसरा कृष्णा कुमार दांगी दोनो ग्राम दर्यातू थाना सदर जिला चत्रा बताय गया इन ब्यक्ति ने आगे पुछने में पताया कि यह लोवालंग तरफ से खेती कर अफिम का परदन किया है और यह बिहार तरफ ले जा रहे थे चप्ति समानों में अफिम एकिलो पायर में पहने वाला इनकलेप दोपीस मोबाइल ग्रीवा कंपनी का एंड्रोन मोबाइल दो नमबर नोक्या कंपनी का कीपेड मोबाइल इत्यादी बरामद हुआ है ज़े मंगला बस से लेकर बिहार रहा था चप्ति मारी दलके कठन में थाना परवारी गुलाम सरवर आयालबी के जवान एवंग थाना के पुलिस इंस्पेक्टर मजूद थे बायोम मेडिकल प्रिपरेशन का एक मात्रस अंस्थान जहां है